नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने channel Govt Exam Study में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम लोग ग्रामीण की प्रैक्टिस सेट रोज़ लगाते हैं। तो दोस्तों, उसी सीरीज़ में आज एक नए क्वेश्चन पेपर को लेकर आई हूँ मैं। और जैसा कि हमेशा मैं आपसे कहती हूँ, पेपर को सॉल्व करने से पहले अपने साथ कॉपी और पेन लेकर बैठ जाइएगा, जिससे जो भी क्वेश्चन के आंसर आपको आते हों आप उनको लिख लीजिए और उसके बाद मेरे आंसर से मैच करिए। इससे आपकी प्रैक्टिस सेट में इम्प्रूवमेंट होगा। दोस्तों, शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, पंचायतों का कार्यकाल कितना होता है? प्रथम अधिवेशन से पाँच वर्ष, प्रथम अधिवेशन से छः वर्ष, प्रथम अधिवेशन से चार वर्ष या फिर प्रथम अधिवेशन से तीन वर्ष। उम्मीद करती हूँ इसका आंसर आप सभी को आता होगा, क्योंकि पंचायतों का कार्यकाल कितना होता है दोस्तों? प्रथम अधिवेशन से पाँच वर्ष तक होता है, तो पहले का ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, गुलाबी क्रांति के जनक कौन हैं? Doctor M S Swaminathan, Durgesh Patel, Norman Borlaug या फिर वर्गीज कुरियन। अब देखिए, यहाँ पे हो सकता है आपको नाम ना पता हो, लेकिन आपको पता है वर्गीज कुरियन किसके लिए जाने जाते हैं? मिल्क रिवोल्यूशन के लिए, ठीक है, तो ये उसके लिए हैं। नॉर्मन बोरलॉग आपके कहाँ के हैं? ग्रीन रिवोल्यूशन के। एम एस स्वामीनाथन इंडिया में ग्रीन रिवोल्यूशन के लिए जाने जाते हैं। तो बचा किसका नाम? दुर्गेश पटेल जी का नाम, ये गुलाबी क्रांति के लिए जाने जाते हैं। देखिए, ऐसे आपको ऑप्शन को एलिमिनेट भी करना आना चाहिए। जहां आपको क्वेश्चन का आंसर ना आ रहा हो तो बाकी सबके बारे में पता हो, वहां से आप इसको एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, एकल संचयन किसे कहते हैं? एक वर्ष में एक से अधिक फसल करना, एक वर्ष में दो या दो से अधिक फसल करना, एक वर्ष में केवल एक ही फसल करना या फिर एक वर्ष में कोई फसल ना करना। तो क्या इसका उत्तर होगा तीसरे का? एकल संचयन क्या है आपका? एक वर्ष में केवल एक ही फसल करना, इसे बोलते हैं एकल संचयन, ठीक है। अगले देख लेते हैं, एक पक्का बीघा किसके बराबर होता है? तीन हजार वर्ग गज, पच्चीस सौ पच्चीस वर्ग गज, चार हजार पच्चीस वर्ग गज या फिर तीन हजार पच्चीस वर्ग गज। तो क्या होगा? एक पक्का बीघा आपका होगा बराबर तीन हजार पच्चीस वर्ग गज, ठीक है, चौथे का डी होगा। नेक्स्ट देख लीजिए, स्थायी बंदोबस्त किस कमेटी की सिफारिश पर लाया गया? Sir John Shore committee, Simon committee, Grant committee या फिर अलेक्जेंडर कमेटी। तो ये स्थायी बंदोबस्त किस कमेटी की सिफारिश पर लाया गया? फाइव का क्या होगा? फाइव का आपका हो जाएगा A, sir John Shore committee. इसकी सिफारिश पर क्या लाया गया? स्थायी बंदी बंदोबस्त, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। गहन कृषि क्षेत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी 1960-61, 1964-65, 1966-67 या फिर 82-83। तो सिक्स का क्या होगा? अगर आपको पता होगा तो आप उत्तर तुरंत बताएंगे, और अगर अभी ईयर्स में कंफ्यूजन है तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। गहन कृषि क्षेत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी आपकी 1964-65 में, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, महिला डेयरी योजना किस विभाग के द्वारा लागू किया गया था? सिंचाई विभाग, सहकारिता विभाग, दुग्ध विकास विभाग या फिर युवा कल्याण विभाग। तो आप तो इसका उत्तर देख के बता देंगे। डेयरी का मतलब किससे रिलेटेड है? वो दुग्ध विकास से। तो डेयरी योजना हमेशा दुग्ध विकास वाले लायक आएंगे, ठीक है, तो इसका सी हो जाएगा। ग्रामीण एवं शहरी दोनों समाज में कौन सा व्यवहार प्रथा से संबंधित है? ईमानदारी, सदाचार, हिरंग, जाति में विवाह। कौन सा है बताइए? आठवें का क्या होगा? कौन सा व्यवहार प्रथा से संबंधित है? तो ये देखिए इसका है डी, आठवें का आपका है डी, जाति में विवाह, ये प्रथा से संबंधित है, ठीक है। बाकी सदाचार, ईमानदारी की कोई जाति व्यवस्था नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। नवा क्वेश्चन है, स्वास्थ्य मानव श्रम शक्ति बाजार समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? 1967 में, 1973 में, 1983 में या फिर 1990 में। तो इसका क्या उत्तर है बताइए? नाइन का क्या है? नाइन का आपका है सी, 1983 में श्रम शक्ति बाजार समिति का गठन किया गया, सी, ठीक है। नाइन का क्या है आपका? सी है। अगला देख लीजिए, आशा किस कार्यक्रम की देन है? ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, राष्ट्रीय परिवार नियोजन कार्यक्रम या फिर राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000। तो मुझे लग रहा है कई लोग आशा के बारे में जानते होंगे, आशा सेंटर्स आपके खुलते हैं, तो ये किस कार्यक्रम की देन है बताइए? दसवें का बी है, बिल्कुल सही। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत आशा जो है वो कार्यक्रम स्टार्ट किया गया था। अगला देख लीजिए, लेखपाल द्वारा भूमि सर्वेक्षण में प्रयोग किया जाने वाला प्रमुख यंत्र नहीं है। जरीब, पैमाना, पदचाल या फिर गुनिया। क्या है बताइए इसमें से? बिल्कुल सही इसका उत्तर है आपका पदचाल। ये भूमि सर्वेक्षण के लिए प्रयोग नहीं किया जाता, बाकी जरीब, पैमाना, गुनिया ये सब भूमि सर्वेक्षण में यूज़ किया जाता है, ठीक है। न्याय ग्राम परियोजना की आधारशिला किसने रखी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने या फिर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने? किसने करी बताइए? ट्वेल्व का क्या है आंसर? बिल्कुल सही, न्याय ग्राम परियोजना किसने रखी थी इसकी आधारशिला? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने रखी थी, ठीक है। तो ट्वेल्व का क्या है आपका? डी।
भारत का प्रथम डिजिटल गांव किस राज्य में है? गुजरात, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर हरियाणा? बताइए तेरह का क्या है? बिल्कुल सही, तेरह का है आपका भारत का प्रथम डिजिटल गांव गुजरात में है, तेरह का ए है। नेक्स्ट देख लेते हैं, पौधों की बाहरी संरचना तथा आकार का अध्ययन किया जाता है वनस्पति विज्ञान, आकारिकी, ऊतक विज्ञान या फिर वर्गिकी। चौदह का क्या उत्तर है मुझे बताइए आप लोग। बिल्कुल सही, चौदह का है आपका बी, पौधों की बाहरी संरचना तथा आकार का अध्ययन किया जाता है, आकारिकी उसको बोलते हैं, ठीक है। इलाके हल्का का सारा रिकॉर्ड किसके पास रहता है? राजस्व निरीक्षक के पास, ग्राम प्रधान के पास, लेखपाल के पास या फिर ग्राम सचिव के पास। इलाके का सारा रिकॉर्ड किसके पास रहता है बता सकते हो मुझे, तो आप ज़रूर बताइए उत्तर में, और अपने मार्क्स ज़रूर आप लोग कमेंट सेक्शन में लगाया करिए, मुझे इससे पता चल जाए कि स्टैंडर्ड कैसा है पेपर का। फिफ्टीन का क्या है? सी, बिल्कुल सही, इलाके का सारा रिकॉर्ड लेखपाल के पास रहता है, फिफ्टीन का सी है। भारत में सर्वाधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? काली मृदा, लाल मृदा, चूनेदार मृदा या फिर जलोढ़ मृदा। देखिए इसका एक पूरा सॉयल का मैंने दस बारह मिनट की एक वीडियो बनाई हुई है, एक बार उसको ज़रूर देख लीजिएगा, बहुत हेल्प करेगी। उसमें जो सारे क्वेश्चन हैं ऐसे कि काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है, सेल्फ प्लॉइंग सॉइल किसे कहते हैं, ये सब मैंने वहाँ बताया हुआ है। जो क्वेश्चन में आते हैं उसको पूरा मैं वहाँ समझाया हुआ है। तो एक बार आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको वहाँ दिख जाएगा, ज्योग्राफी सेक्शन में या फिर जीके सेक्शन में पढ़ा होगा वो। सॉइल का टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा। और मैं गारंटी दे रही हूँ उसका सॉइल के क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे आप, ठीक है। तो सिक्सटीन का क्या होगा इसका उत्तर? सिक्सटीन का डी होगा। सर्वाधिक उपजाऊ आपकी जलोढ़ मृदा होती है, ठीक है। चलिए सत्रह क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई परियोजना किस नदी पर है? ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है और मैं आपसे बार बार बताती हूँ, ये नदी इंपॉर्टेंट भी बहुत है, इस पर कई डैम हैं। गंगा नदी, रामगंगा नदी, बेतवा नदी या गंडक नदी। अब तक आपको रट गया होगा बेतवा नदी। ये रानी लक्ष्मीबाई परियोजना आपकी कहाँ पे है? बेतवा नदी पे। इसलिए मैं कहती हूँ प्रैक्टिस सेट लगाते चलिए, क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। तो रानी लक्ष्मीबाई परियोजना भी बेतवा नदी पे है, माता टीला बांध परियोजना भी आपकी बेतवा नदी पे ही है। वन रिपोर्ट वर्ष के अंतराल पर जारी किया जाता है, एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष या पाँच वर्ष, बताइए मुझे। बिल्कुल सही, ये आपका दो वर्ष के अंतराल पर वन रिपोर्ट जारी की जाती है, ठीक है। अठारह का क्या होगा? बी, दो वर्ष पे, हर दो वर्ष पे वन रिपोर्ट आती है।
अगला देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार प्रदेश में अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात कितना है? 950, नौ सौ बावन, नौ सौ इक्यावन या फिर 955। अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात पूछा है, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन में। 19 का क्या होगा? 19 का होगा आपका सी, नाइन्टी फिफ-, नाइन, सॉरी, नौ सौ इक्यावन, उन्नीस का सी है, ठीक है। अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात 951 है। आगे देख लेते हैं, किस कारागार में पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी दी गई थी? गोंडा, लखनऊ, वाराणसी, गोरखपुर। अब सभी को इसका उत्तर पता होगा, ऑप्शन बताने की ज़रूरत नहीं थी। 20 का डी है। राम प्रसाद बिस्मिल जी को फांसी कहाँ पर हुई थी? गोरखपुर में। और गोंडा में किसको हुई थी? राजेंद्र लाहिड़ी जी को हुई थी, ठीक है। पंचायत राज किस सूची का विषय है? संघ सूची, समवर्ती सूची, राज्य सूची या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर क्या है? पंचायती राज आपका राज्य सूची का विषय है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, एक चेन या छोटी जरीब किसके बराबर होती है? 22 गज, 100 कणियाँ, 66 फीट या फिर सभी के बराबर होती है। बताइए किसके बराबर होती है? 22 का क्या होगा? 22 का होगा सभी के बराबर, ठीक है। एक चेन या छोटी जरीब 22 गज, 100 कणियाँ और 66 फीट इन सभी के बराबर होती है, ठीक है। 22 का डी है। नेक्स्ट देख लेते हैं, कौन सी योजना महिला सशक्तिकरण से जुड़ी है? सबला, T R D P, D W C R A या फिर जे आर वाई। आपको पहला काम तो ये करना है कि सबला तो आप पता ही लेंगे कि यही जुड़ी हुई है आपकी, ए ही इसका ऑप्शन है, लेकिन बाकी सबके फुल फॉर्म मुझे बताने हैं कि क्या है इन सबके फुल फॉर्म इन योजनाओं के कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट देख लीजिए, गलत युग्म का चयन करना है। सोन महोत्सव सोनभद्र, कबीर उत्सव वाराणसी, यमुना महोत्सव मथुरा, कजली महोत्सव महोबा। इसमें से कौन सा गलत युग्म है मुझे बताइए। बिल्कुल सही, कबीर उत्सव कहाँ पे आपको मनाया जाता है? वाराणसी में नहीं मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, सही सुमेल है, ये आपका आज का आखिरी क्वेश्चन है 25वां। मयूर नृत्य पूर्वांचल क्षेत्र, कलाबाजी नृत्य बुंदेलखंड क्षेत्र, डेढ़िया नृत्य धाबा क्षेत्र या फिर जोगिनी नृत्य ब्रज क्षेत्र। तो इसका कौन सा सही है? इसका सही है आपका सी, जो डेढ़िया नृत्य है ये द्वाबा क्षेत्र का है, ठीक है। नृत्य सारे आपको पता होने चाहिए कहाँ से बिलोंग करते हैं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नृत्य है उनको ज़रूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। दोस्तों अगर आपको प्रैक्टिस अच्छे लग रहे हो तो पहले तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे अपने मार्क्स बताइए और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो ज़रूर ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि अब बिल्कुल भी आपके पास टाइम नहीं है और जल्दी से हम लोगों को ख़त्म करनी है इस सीरीज़ को। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेटअप मैं कराने की कोशिश करूँगी। धन्यवाद।